मेरा पास है एक पुराना बाइक का बैटरी और इस बैटरी काफ़ी दिन से मेरा घर पर पड़ा था, तो इस बैटरी को आज हम बनाने वाला है mini inverter. और इस बैटरी का मदद से हम इस मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हैं, चाहे हम पावर बैंक को भी चार्ज कर सकते हैं, चाहे दूसरा किसी भी डिवाइस है उसको भी हम चार्ज कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आपका घर पर भी ऐसा बैटरी पड़ा है तो उसको भी आप यूज कर सकते हैं। मेन वीडियो पर जाने का पहले आप लोग के पास एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर इस चैनल पर नया वीडियो देख रहा है तो इस चैनल को अभी से अभी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस चैनल पर हमेशा यूजफुल वीडियो आती रहती है। तो हम चलती है मेन वीडियो पर। Welcome back दोस्तों, हम आ चुका हूं मेन वीडियो पर। तो दोस्तों, किसी खराब वाला बाइक का बैटरी से अगर आप mini inverter बनाना चाहती है तो इसके लिए जरूरत पड़ेगी एक छोटा सा डिवाइस, और उस डिवाइस अभी मेरा पास अवेलेबल है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस जो छोटा सा डिवाइस है, तो इस डिवाइस का मदद से हम किसी भी चीज को चार्ज कर सकते हैं, जैसे कि मोबाइल, पावर बैंक एंड जो ईयरफोन होती है वो भी चार्ज कर सकती है, सब कुछ हम चार्ज कर सकती है। हमारा इस मोबाइल एंड पावर बैंक को चार्ज करने का पहले इस डिवाइस के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन शेयर कर देती हूँ। तो इस जो डिवाइस है, इस डिवाइस का जो नाम है यूनिवर्सल mobile charger. इस डिवाइस का जो काम है 12 टू 24 वोल्टेज को कम करके वो 5 टू 8 वोल्टेज पर कन्वर्ट कर देती है। इस डिवाइस को कहीं पर भी बाय कर सकती है, जैसे कि ऑनलाइन पर भी बाय कर सकती है, जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन इस डिवाइस को बाय कर सकती है। चाहे किसी इलेक्ट्रिक शॉप पर भी आप इसको बाय कर सकती है, नहीं तो किसी गाड़ी का गैरेज में भी इस डिवाइस को बाय कर सकती है। इस डिवाइस ज़्यादा से ज़्यादा यूज होती है बड़ा बड़ा ट्रक में, क्योंकि ट्रक को 2-3 दिन से ट्रैवल करना पड़ती है। उसका अंदर जो ड्राइवर है उस ड्राइवर को मोबाइल चार्ज करने के लिए काफ़ी प्रॉब्लम होती है, तो इसीलिए इस डिवाइस को वो लोग फिट करके रखते हैं क्योंकि ड्राइवर का मोबाइल को चार्ज कर सके इसलिए। ओके, तो इस गैरेज में भी मिल जाएगी। और इस डिवाइस को प्राइस कितना हो सकती है, इस डिवाइस का जो प्राइस है 250 से लेके 300 तक आपको मिल जाएगी। ओके, इस डिवाइस काफी सारे मॉडल पर अवेलेबल है, किसी भी मॉडल पर बाय कर सकती है। ओके दोस्तों, तो बहुत सारे यूट्यूबर लोग होते हैं, चाहे बहुत सारे यूट्यूब वीडियो पर भी हम देख चुका है, जो इस डिवाइस को खुद से खुद बना देते हैं, कुछ टूल्स का मदद से, चाहे सोल्डरिंग वगैरह करके बना देते हैं, क्योंकि वो लोग का पास इलेक्ट्रिक का काफी अच्छा खासा नॉलेज है तो इसलिए बना पाते हैं। लेकिन भाई हर किसी का पास इलेक्ट्रिक के बारे में उतना अच्छा खासा नॉलेज नहीं है और इलेक्ट्रिक काफी डेंजर है, इसलिए अगर आपको इलेक्ट्रिक के बारे में अच्छा खासा जानकारी नहीं है तो उसको बनाने का कोशिश मत कीजिएगा क्योंकि वो काफी डेंजर होती है। ओके, तो अभी मैंने वीडियो बनाने के पहले इस बैटरी को हमने फुल चार्ज करके रखा है। अगर आपका घर पर भी ऐसा खराब बैटरी पड़ा है तो उसको कैसे चार्ज कर सकती है उसका बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो पर दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों मेरा चैनल को अभी से अभी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हमेशा यूजफुल वीडियो आते रहेंगे। ओके, चार्ज करने का पहले हम इस बैटरी को कितना वोल्टेज अभी अवेलेबल है उसको हम आप लोगों के सामने पर देखा देती है। तो इसके लिए हम यूज करेंगे एक मल्टीमीटर की।
जो अभी मेरा पास अवेलेबल है। तो इस मल्टीमीटर हम सेट कर लेते हैं, जैसे कि 20 वोल्टेज का आसपास होगी तो 20 वोल्टेज पर हम सेट कर दिया है। इसको हमारा जो नेगेटिव एंड पॉजिटिव का साथ इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर 12.48 से 50 वोल्टेज का आसपास है। ओके, तो इस मल्टीमीटर को हम साइड में रख दिया हूं और इस डिवाइस जो है काम करती है 12 वोल्टेज के लेके 24 वोल्टेज तक। ओके, इस डिवाइस को हमारा बैटरी के साथ कनेक्ट कर देती है एंड मोबाइल को चार्ज करके आप लोगों के सामने पर दिखा देती है। तो दोस्तों देख सकते हैं इस डिवाइस को हमने बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया हूं। आप चाहे तो सोल्डरिंग भी कर सकता है, चाहे तो मेटल का जो छोटा सा क्लिप होती है उसका मदद से भी आप इसको कनेक्ट कर सकती है। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं इस डिवाइस के ऊपर में एक बटन दिया गया है, एक लाइट दिया गया है। तो हम इस बटन को प्रेस कर देते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लाइट जल गया है। तो मतलब इस डिवाइस अभी चार्ज करने के लिए रेडी हो चुका है पूरी तरह से। ओके, तो मेरा पास जो मोबाइल है इस मोबाइल अभी बिल्कुल स्विच ऑफ है। तो इस मोबाइल को हम इसका जो प्लग है इस प्लग के साथ कनेक्ट कर देते हैं। ओके, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो इस मोबाइल पूरी तरह से चार्ज होने लग चुका है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पर आपको अच्छा से दिखाने के लिए मैंने इस मोबाइल को स्विच ऑफ करके रखा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इजीली ये चार्ज हो रहा है। तो दोस्तों इस मोबाइल का जैसा 10 से भी ज़्यादा मोबाइल को आप चार्ज कर सकते हैं इजीली। ओके, हमारा पास और भी दो प्लग अवेलेबल है। तो इस जो दोनों प्लग है, एक प्लग को हम अभी पावर बैंक को कनेक्ट करने वाला है एंड इस जो छोटा सा जो प्लग है इस प्लग का मदद से नोकिया का जो बटन वाला मोबाइल होता था उसका जो पतला वाला पिन होता था उस पिन भी यहाँ पर अवेलेबल है। जैसे कि हमारे पास अभी उस मोबाइल नहीं है। हमारा जो पावर बैंक है इस पावर बैंक को भी हम कनेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरा पावर बैंक भी चार्ज हो रहा है। ओके, बहुत ही इजीली, और मोबाइल भी चार्ज हो रहा है। तो दोनों डिवाइस भी बहुत आसानी से चार्ज हो रहा है। आप चाहे तो दूसरा किसी मोबाइल को भी चार्ज कर सकती है पावर बैंक को छोड़ के। तो मेरा पास और भी एक मोबाइल अवेलेबल है तो उस मोबाइल को भी हम चार्ज कर देते हैं। पावर बैंक को हम साइड पर रख देते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा पास और एक सैमसंग का मोबाइल अवेलेबल है। तो सैमसंग मोबाइल को हम यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है एंड आप देख सकते हैं यहाँ पर इस मोबाइल भी चार्ज हो रहा है, कोना पर देख सकते हैं। और दोनों मोबाइल साथ ही साथ चार्ज हो रहा है। आप चाहे तो दूसरा डिवाइस को भी आप चार्जेबल कर सकती है, बिल्कुल इजी तरीका से आप चार्ज कर सकती है। तो दोस्तों अगर आपका घर पर भी ऐसा वाला बैटरी पड़ा है तो उसको मत फेंक दीजिएगा, इमरजेंसी टाइम पर काम पर आ सकती है। जैसे कि हम जिस जगह पर रहती है वो गांव का एरिया है और कभी-कभी ऐसा होता है जो ज़्यादा बारिश का कारण चाहे कुछ तूफान का कारण 2-3 दिन से पावर कट हो जाती है। तो उसी टाइम इस डिवाइस का मदद से हमारा घर पर जितना सारे डिवाइस है जैसे कि मोबाइल, ईयरफोन, पावर बैंक, सारे के सारे को हम चार्ज कर देते हैं। मतलब इस जो बैटरी है छोटा मोटा इन्वर्टर से कम नहीं है। तो आपका घर पर भी अगर ऐसा वाला बैटरी अवेलेबल है तो उसको मत फेंक दीजिएगा, उसको अपना घर पर भी इजीली फुल चार्ज कर सकता है। तो उसको कैसे करके कर सकता है हम नेक्स्ट video में लेकर आने वाला हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस मोबाइल अभी भी चार्ज हो रहा है और इसका जैसा मोबाइल 10 से भी ज्यादा चार्ज कर देगी, कोई फर्क नहीं पड़ती है इस बैटरी को। ओके, तो दोस्तों आज का वीडियो इतना तक ही है। हम उम्मीद करती हूँ जो वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अपना दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। एंड इस चैनल पर अगर आप नया वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को अभी से अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हमेशा यूजफुल वीडियो आते रहते हैं। तो हम फिर मिलती हूँ नेक्स्ट किसी वीडियो के साथ, उसी टाइम के लिए बाय बाय।